Hello friends, TDS filing course में मैं लेके आया हूं अगला लेक्चर और आज का टॉपिक है हमारा how to generate form 16 और 16A from traces portal. Traces की वेबसाइट से Form 16 और 16A कैसे जनरेट किया जाता है आज हम ये देखने वाले हैं। तो आज का वीडियो लेक्चर बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। देखिए, कोई भी डिडक्टर जिसने किसी पर्सन का टीडीएस डिडक्ट किया है तो उसके ऊपर ये ऑप्शन ऑप्शनल नहीं है, ये मैंडेटरी होता है कि उसको टीडीएस सर्टिफिकेट इशू करना होता है। तो कोई भी डिडक्टर है, अगर उसने किसी का टीडीएस काटा है तो ये उसके ऊपर मैंडेटरी है कि वो टीडीएस सर्टिफिकेट इशू करे। ठीक है सर। अब ये जो टीडीएस सर्टिफिकेट होता है, अगर वो सैलरी पर्सन का है तो उसको बोलते हैं Form 16, और, और अगर अदर देन सैलरी है तो उस टीडीएस सर्टिफिकेट को बोला जाता है Form 16A। Form 16 ये एनुअली दिया जाता है और Form 16A जो होता है वो क्वार्टरली दिया जाता है। ठीक है, तो अगर कोई सैलरी का टीडीएस काटा है, जब हम उसको टीडीएस सर्टिफिकेट देंगे तो उसको बोलेंगे Form 16 और अदर देन सैलरी को बोलेंगे Form 16A। ठीक हो गया जी, आगे चलते हैं सर। जो ड्यू डेट होती है क्वार्टरली टीडीएस सर्टिफिकेट की, वो क-, वो कब होती है? Within 15 days from the due date of quarterly TDS return. TDS return की जो ड्यू डेट होती है, जैसे जो सेकंड क्वार्टर है उसकी जो ड्यू डेट होती है वो है 31 अक्टूबर, तो वहां से 15 डेज मतलब Form 16A की ड्यू डेट क्या होगी? 15 नवंबर। अच्छा, अभी जो 31 दिसंबर जब, अ, खत्म हो जाएगा क्वार्टर, तो उसकी ड्यू डेट क्या होगी? 31 जनवरी। तो टीडीएस सर्टिफिकेट की ड्यू डेट क्या हो जाएगी? 15 फरवरी। समझ में आ रहा है? तो जो भी टीडीएस रिटर्न की ड्यू डेट है वहां से 15 डेज के अंदर अंदर हर डिडक्टर क्या इशू करेगा? टीडीएस का सर्टिफिकेट। अगर नहीं करता है तो सर क्या होगा? 100 रुपीज पर डे की पेनाल्टी लगना स्टार्ट हो जाएगी। तो इसको हल्के में नहीं लेना है। अगर आपने किसी का टीडीएस डिडक्ट किया है तो फिर आपको उसको इशू करना है Form 16 अगर वो है सैलरी, और Form 16A अगर है अदर देन सैलरी। ठीक है सर। अच्छा, अब हम ये देखते हैं कि ट्रेसेस की वेबसाइट पर Form 16 या 16A Download करने के लिए क्या-क्या इंफॉर्मेशन चाहिए। तो same as for Conso file. अब लास्ट लेक्चर में हमने ये पढ़ा था कि कॉन्सो फाइल कैसे Download करते हैं। तो कॉन्सो फाइल Download करने के लिए जो जो इंफॉर्मेशन चाहिए, सेम इंफॉर्मेशन चाहिए Form 16 और 16A Download करने के लिए। तो अगर आपने प्रीवियस लेक्चर नहीं देखा है तो वो ज़रूर देखिए, वहां पर मैंने बताया हुआ है कि कॉन्सो फाइल को Download करने के लिए कौन-कौन सी इंफॉर्मेशन चाहिए। अब मैं आपको सीधे लेके चल रहा हूं ट्रेसेस की वेबसाइट के ऊपर और वहां पर मैं आपको प्रैक्टिकली ये दिखाऊंगा कि कैसे Form 16, 16A हम Download करते हैं। तो सीधे चलते हैं ट्रेसेस की वेबसाइट के ऊपर। सो, मैंने लॉगिन कर लिया है और Form 16A के लिए हमें कहाँ जाना है? Download के ऊपर एंड then Form 16A करते हैं क्लिक।
उसके बाद नीचे आइए, यहाँ पर देखिए ऑप्शन आ रहा है बल्क पैन डाउनलोड। अगर आपको सिंगल पैन करना है तो आप वो आप यहाँ से कर सकते हो, लेकिन अगर एक से ज़्यादा पैन है तो फिर आपको क्या करना पड़ेगा, तो फिर आपको नीचे आना है बल्क पैन डाउनलोड के ऊपर। जिस भी क्वार्टर का 16A आपको डाउनलोड करना है वो कर लीजिए सिलेक्ट 26Q एंड गो। ठीक है सर, सबमिट करेंगे हम लोग। अच्छा, अभी हमने डिस्कस किया है कि जो डिटेल कॉन्सो फाइल को डाउनलोड करने के लिए हमें रिक्वायरमेंट होती है, सेम डिटेल Form 16A download करने के लिए भी हमें चाहिए। तो हम यहाँ पर फटाफट टोकन नंबर यहाँ पर कर देते हैं एंटर। ठीक है सर, बीएसआर कोड को हम कर लेते हैं एंटर। अ, अ, ठीक है सर, नीचे आते हैं, डेट को एंटर कर लेते हैं हम। हमने, मैंने आपको लास्ट लेक्चर में बताया था यहाँ पर कभी भी टाइप नहीं करना है, हमेशा यहाँ पर हम लोग कोशिश करेंगे कि हमेशा सेलेक्ट करना है यहाँ से। ठीक है सर, चालान अमाउंट यहाँ पर एंटर कर देते हैं और देन आफ्टर हम आ जाएंगे नीचे पैन की डिटेल के ऊपर। मैंने आपको बताया है हर चालान से आपको कम से कम 3 पैन की डिटेल ज़रूर पिक करनी है, और अगर किसी चालान के अगेंस्ट में सिर्फ एक डिडक्टी है तो अगर आप एक भी डालेंगे तो काम हमारा हो जाएगा। ठीक है सर, और यहाँ पर हम लोग ये डिटेल डाल देते हैं। मेरे केस में सारे के सारे जो डिडक्टी हैं वो क्या हैं, वो सेम टू सेम है। ठीक है सर, और ये डिटेल जैसे ही मैंने यहाँ पर पुट कर दी है, एंटर कर दी है, मैं करूँगा प्रोसीड। अगर कोई एरर होगी तो मुझे शो कर देगा। एरर नहीं है, हम इस कोड को कॉपी कर लेंगे। सर इस कोड को हम कॉपी क्यों करते हैं, क्योंकि इसके बाद अगर आपको कॉन्सो फाइल डाउनलोड करनी है तो सिंपल बस एक कोड आप डालोगे और कॉन्सो फाइल डाउनलोड हो जाती है। आप चाहो तो कॉपी कर लो, चाहो तो छोड़ दो, कोई ऐसा मैंडेटरी नहीं है। प्रोसीड विद ट्रांजैक्शन पे जाएंगे और ये हमारी रिक्वेस्ट यहाँ पर सबमिट हो चुकी है। अब हमें जाना है डाउनलोड, रिक्वेस्टेड डाउनलोड के ऊपर और व्यू ऑल पे करेंगे क्लिक। यहाँ सबमिटेड हो चुका है। जब ये अवेलेबल हो जाएगा तो हम इसको डाउनलोड कर लेंगे और Form 16A को जनरेट करने के लिए जो utility हमें चाहिए वो भी हम देख लेते हैं कहाँ से डाउनलोड होगी। ये देखिए ऑप्शन आ रहा है click here to download utility, click करिए इसके ऊपर और ये हमसे पूछेगा कैप्चा एंटर करने के लिए।
अब यहाँ पर देखिए Form 16 पार्ट ए और 16A TDS PDF converter आ रहा है। ठीक है सर, ओके, इसके ऊपर अपन करेंगे क्लिक और ये हमारी utility Download हो रही है। मैं फिर से बोलूँगा, टीडीएस के किसी भी काम के लिए रिटर्न फाइलिंग, टीडीएस को रिवाइज करना है, Form 16, 16A Download करना है, उसको जनरेट करना है, किसी भी चीज़ के लिए किसी सॉफ्टवेयर की कोई नीड नहीं है, क्योंकि जो गवर्नमेंट की utility है वो अपने आप में बहुत ईजी है। ठीक है, तो अब ये Download हो रही है। जैसे ये Download हो जाएगी तब तक हमारी फाइल भी अवेलेबल हो जाएगी और फिर मैं आपको सीधे अब लेके चलता हूँ कैसे हमें जनरेट करना है Form 16A। और अब हम चलते हैं Download के ऊपर और देखते हैं कि हमारी जो फाइल है वो अवेलेबल हो गई है कि नहीं। 10 से 15 मिनट लगता है और आपकी फाइल जो है वो अवेलेबल हो जाती है। तो अगर आप देखो यहाँ पर अब ये अवेलेबल शो कर रहा है, इसके ऊपर करेंगे क्लिक और एच टी टी पी Download पे करेंगे क्लिक एंड ये हमारी फाइल Download होने लगी है। ठीक है, अच्छा सॉफ्टवेयर भी हम लोग Download कर चुके हैं, तो मैं आपको सीधे लेके चल रहा हूँ। यहाँ पे मैंने Download कर लिया है। सबसे पहले हम लोग सॉफ्टवेयर को कर लेंगे एक्सट्रैक्ट। ओके, ठीक है, ये हमारा सॉफ्टवेयर हो चुका है। और ये जो अभी हमने Download करी है जिप फाइल, इसको एक्सट्रैक्ट नहीं करनी है, इसको एज इट इज छोड़ दीजिए। ठीक है सर, और इसमें से जो हमारा सॉफ्टवेयर है वो रहा ये, इसको हम लोग ओपन कर लेते हैं। अब देखते हैं यहाँ पर क्या ऑप्शन आ रहा है। पहला ये ऑप्शन हमसे पूछ रहा है सिलेक्ट Form 16 जिप फाइल, जो भी हमने Download करी है, तो बस उसको हम कर लेंगे ब्राउज। आइए फटाफट इसको हम लोग ब्राउज कर लेते हैं। अ, अ, यहाँ से इसको ऑल फाइल कर लीजिए, वरना ये सिर्फ जिप फाइल ही शो करेगा। ठीक है सर, ठीक है सर। और यहाँ पर देखिए, तो ये फाइल अभी हमने Download करी है, इसको मैंने कर लिया है सिलेक्ट पासवर्ड। ये पासवर्ड यहाँ पे कौन सा डालना है, टैन नंबर। क्या डालना है यहाँ पर, टैन नंबर। तो ये पासवर्ड हमेशा याद रखिए, Form 16 हो चाहे Form 16A हो, उसको जनरेट करने का जो पासवर्ड होता है सॉफ्टवेयर का वो क्या होता है, टैन नंबर। तो मैं यहाँ पर टैन नंबर एंटर कर देता हूँ। अच्छा, अब मुझे ब्राउज करना है तो मैं इसी जगह ही पे इसको ब्राउज कर लेता हूँ। ओके, ये वो पूछ रहा है सेव टू फोल्डर, आप अपना Form 16 या 16A किस फोल्डर में जनरेट करना चाहते हो उसकी लोकेशन। उसके बाद हम कर चलेंगे प्रोसीड के ऊपर। इसको बस आप यस कर दीजिए, स्टार्टिंग पीडीएफ जनरेशन ओके कर दीजिए। एक दो तीन जितने भी होंगे जनरेट हो जाएंगे। सिट बैक, रिलैक्स, और यहाँ पर पीडीएफ का सर्टिफिकेट जनरेट हो गया। एक ही था तो एक ही जनरेट हुआ, 10 12 15 होते तो 2-3 मिनट में सारे जनरेट हो जाते। कितना टाइम लगता है जनरेट करने में डिपेंड करता है कि कितने डिडक्टी हैं, 100, 150, 200 हैं तो थोड़ा ज़्यादा टाइम लग जाता है। ठीक है सर। अच्छा, एक बार हम चलते हैं फोल्डर में और ये देखिए यहाँ पर ये Form 16A Download हो चुका है, कुछ ऐसा होता है। और जो Form 16A traces की वेबसाइट से डाउनलोड होता है उसको ही वैलिड माना जाता है। आजकल होता क्या है, बहुत से लोग क्या करते हैं, उनके पास वर्ड का फॉर्मेट होता है, उसी में Form 16, 16A बना के प्रिंट आउट निकाल के दे देते हैं। तो अगर आपको भी कहीं से Form 16 या 16A मिले और वो ट्रेसेस की वेबसाइट का नहीं है, वो नॉर्मल प्रिंट आउट है, तो आप उसको लेने से मना कर दीजिए, because जो ट्रेसेस की वेबसाइट से Form 16A जनरेट होता है बस वो ही मतलब वो ही वैलिड होता है, बाकी सारे वैलिड नहीं माने जाते हैं। तो ये था आज का वीडियो Form 16 और 16A कैसे जनरेट करते हैं उसके बारे में। मिलते हैं अगले नॉलेजेबल वीडियो में। CA Mitra24 पर मेरे वीडियोस आपको अच्छे लग रहे हैं तो चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें, लाइक करना ना भूलें और दूसरों तक शेयर भी करो। ठीक है, मिलते हैं अगले नॉलेजेबल वीडियो में।